नमस्कार, मैं जहांगीर आलम, आप देख रहे हैं Coalfield Mirror, हर पल आपके साथ।
इस कविता के माध्यम से मैं सभी को अपने जीवन में कुछ ऐसा कर गुजरने का संदेश देना चाहती हूँ, जिससे उनका नाम उनके बाद भी इस संसार में बना रहे।
भारत एक पुरुष प्रधान देश रहा है, जहां महिलाओं को कोमल अबला के रूप में हमेशा ही प्रदर्शित किया जाता रहा है। लेकिन महिलाओं ने इतिहास से लेकर वर्तमान तक अपनी काबिलियत की गाथा लिखी है, क्योंकि पुरुषों को ऊर्जा कल भी इन्हीं से प्राप्त होती थी और आज ही इन्हीं से ऊर्जा मिलती है। तभी तो इन्हें नारी शक्ति, मातृशक्ति के रूप में संबोधित किया जाता है। ऐसी ही एक नारी शक्ति की प्रारूप युवा तेज तर्रार छात्रा निलू ठाकुर से आज आप लोगों की मुलाकात करवाएंगे, जो लेखनी, नृत्य और शिक्षा क्षेत्र में काफ़ी शानदार प्रदर्शन करके नारियों के सम्मान को आगे बढ़ा रही है।
कुछ कर, कुछ कर, कुछ कर कि तेरा भी नाम हो, नाम बना, पहचान बना, मान कमा, सम्मान कमा, कोशिश कर इतनी कि कोशिश न कभी नाकाम हो।
थोड़ा स्टाइल से। हुआ।
मेरा नाम निलू कुमारी ठाकुर है।
आप अभी किस क्लास में पढ़ते हो?
अभी मैं बीए द्वितीय वर्ष में हूँ।
अच्छा, आप लोग कितने भाई बहन हो?
दो बहन हैं हम लोग।
क्या नाम है बहन का?
नेहा कुमारी ठाकुर, अरविंद ठाकुर, संगीता देवी।
और पिताजी का? मम्मी का? आपने प्राइमरी की एजुकेशन कहाँ हासिल की?
Saint Mary Goretti girls high school.
अच्छा, क्या तुमको लगा था कभी कि तुम मास्टर डिग्री करोगी?
जी सर, क्योंकि मुझे विश्वास था कि मेरे माता पिता मेरे हर मुकाम में मेरे साथ देंगे और हमें जहाँ तक मैं पढ़ना चाहूँ वहाँ तक मुझे पढ़ाएंगे।
फ्यूचर में तुम क्या बनना चाह रही हो?
मैं एक ट्रांसलेटर बनना चाहती हूँ।
अभी आप और कहीं पे ट्यूशन में ले रहे हैं क्या?
नहीं, अभी ट्यूशन में नहीं ले रही हूँ, खुद से तैयारी कर रही हूँ मैं अभी।
आपका कॉलेज कौन सा है?
काजी नजरुल यूनिवर्सिटी है।
आपने इसको क्यों चुना? दूसरा पे तो यूनिवर्सिटी थे।
हाँ, क्योंकि हमारे घर के सामने ही है और यहाँ पे अगर सामने ही कुछ अच्छी चीज़ें मिलती हैं तो फिर दूर क्यों जाना। यहाँ पे बहुत अच्छी शिक्षा भी मिल रही है हम लोगों को, इसीलिए मैंने इस यूनिवर्सिटी को चुना है। पहले मैंने पूछ लिया था, बहुत अच्छा पढ़ाई लिखाई होता है, सब जानने के बाद मैंने यहाँ पे एडमिशन लिया है।
आपने ग्रेजुएशन कहाँ से किया था?
आसनसोल गर्ल्स गर्ल्स कॉलेज से।
अभी हम लोग जो देख रहे हैं कि बहुत सारी लड़कियां पढ़ना चाहती है लेकिन पेरेंट्स उन, उनको पढ़ने नहीं दे रही।
जी सर।
उस पेरेंट्स के लिए क्या कहोगे?
पेरेंट्स से यही कहना चाहूँगी कि आ, अगर आपकी लड़कियाँ पढ़ना चाह रही हैं तो आप ज़रूर उन्हें सपोर्ट कीजिए, क्योंकि वो आप आपकी सहायता करने के लिए ही आगे पढ़ना चाहती हैं, कुछ बनना चाहती हैं, उनका भी नाम होना, नाम हो, वो यही चाहती हैं, इसीलिए वो आप लोग उन्हें सपोर्ट कीजिए।
आखिर क्या वजह है जो पेरेंट्स अपने बच्चे पे बिलीव नहीं कर पा रहे, उन पर फेथ नहीं कर पा रहे?
सामाजिक स्थितियों को देखते हुए कि आज आजकल जो छेड़खानी की वारदातें हो रही हैं और लड़कियों के लिए तो बहुत ही असुरक्ष असुरक्षित है अभी माहौल जो देख रहा है, इसीलिए पेरेंट्स थोड़ा हिचकिचाते हैं कि लड़कियाँ अगर बाहर जाएंगी तो उनके लिए भी, उनके साथ भी कुछ ऐसी घटनाएं ना हो जाए, वे डरते हैं एक्चुअली।
छेड़खानी की वारदात जो हो रही है उन इनमें तो लड़के इन्वॉल्व रहते हैं, उस लड़के को क्या कहोगे?
उनसे यही कहना चाहूँगी कि आप लोगों को औरत की इज्जत करना आ, आना चाहिए और उनके पेरेंट्स को पहले बोलना चाहूँगी कि आ, आपका घर में अगर, आपके घर में अगर लड़के हैं तो आप उन्हें अच्छी शिक्षा दीजिए और सबसे पहले तो एक औरत की इज्जत करना ज़रूर उन्हें सिखाएं।
आप तो एजुकेटेड हो, इंडियन पॉलिटिक्स में आपको कौन लोग पसंद है?
जी सर। इंडियन पॉलिटिक्स में राज्य के स्तर पर तो ममता बनर्जी हैं और केंद्रीय स्तर पर मुझे मोदी बहुत पसंद है।
ममता बनर्जी क्यों पसंद है?
क्योंकि उन्होंने लड़कियों के लिए बहुत सारे मतलब योजनाएं दी हैं, जैसे शिक्षाश्री, कन्याश्री, क्योंकि और लड़कियों को अगर पढ़ने से पढ़ने के लिए पैसे अगर घर से नहीं मिलते हैं तो वे इन योजनाओं का पूरा लाभ उठाती हैं और अपने पढ़ाई जारी रखती हैं आगे।
और मोदी जी का कौन सा आपको अदा अच्छा लगता है?
पहला तो उनकी संभाषण कला मुझे बहुत पसंद है और जो वो देश, उनका सोच मुझे बहुत पसंद है, जो के पूरे देश को लेकर के जो सोचते हैं, उनका जो सोच है और बहुत सारी वो योजनाएं निकाल निकाले हैं, जैसे कि आप उज्ज्वला योजना हुआ, पहले तो लड़कियां घर में खाना बनाती थी लकड़ी पे, जो गांव पे हम लोग स्थिति देखते हैं, शहर की तो स्थिति वैसी नहीं है लेकिन गांव की स्थिति बहुत ये थी, तो इसलिए अब उन लोगों को घर में भी गैस की सुविधा दी गई है, जिससे वे लोग वे लोग भी आधुनिक आधुनिकता का लाभ उठा रहे हैं।
कहा जा रहा है कि हम लोग टेक्नोलॉजी के दौर में आ गए हैं, फिर भी अभी हम लोग देखते हैं कि दहेज नहीं होने की वजह कर कुछ बेटी की शादी नहीं हो पा रही है, ऐसा क्यों होता है?
क्योंकि दहेज प्रथा एक ऐसा नासूर बन गया है हमारे समाज में जिसे ख़त्म करने की सब सोचते हैं, बट वो अभी तक ख़त्म हुआ नहीं है। पहला बात तो ये आता है ये आता है कि इसमें दोनों पक्षों का बराबर से योगदान रहता है। अगर कोई देने से मना करे तो कोई लेगा क्यों? अगर लड़कियां सशक्त होकर बोल देंगी कि हम भी तो तुम्हारे इतने पढ़े लिखे हैं, अगर हम हम भी तुम्हारे इतना पढ़े लिखे हैं, एजुकेटेड है, जॉब कर रहे हैं, तो हम क्यों तुमको दहेज देंगे, किस लिए देंगे? और लड़के भी पढ़ा पढ़े लिखे गंवार बन रहे हैं आजकल, जो, जो कहा जाता है, जैसे कि जो जितना एजुकेटेड होता है उतना ही दहेज का डिमांड करता है। इंजीनियर होगा तो सात लाख दस लाख, जो उन लोगों को भी अपना पढ़ाई के स्तर पर सोचना चाहिए कि अगर हम सेल्फ रिस्पेक्ट, जिस लड़के में सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होता है वही दहेज की डिमांड करते हैं मेरे हिसाब से।
जो लड़कियां पढ़ी लिखी है, जो पढ़ लेती है, जॉब हासिल कर लेती है, वो भी तो दहेज देकर शादी करती है, तो उस, उसको उसके लिए क्या मैसेज उस लड़कियों के लिए?
लड़कियों को बोलना चाहूँगी कि अगर आप पढ़े लिखे हैं, जॉब कर रहे हैं, तो फिर दहेज देना क्यों? आपको भी सोच होनी चाहिए कि अगर हम खुद में स्टैंड है, खुद के पैरों में खड़े हैं, तो हम क्यों किसी पे किसी को दहेज दे करके शादी करेंगे? आ, आ, होना तो मेरे हिसाब से ऐसा चाहिए कि लड़कों को दहेज देना चाहिए अगर माना जाए तो, क्योंकि वे तो किसी लड़की को लेके जा रहे हैं उनके घर को संवारने के लिए। लड़कियाँ अपना पूरा जीवन उनके परिवार को समर्पित कर देती हैं, तो उन्हें भी समझना चाहिए कि दहेज की डिमांड नहीं करनी चाहिए।
हम लोग देख रहे हैं इन दोनों की ओल्ड एज जो होम है उसकी तादाद बढ़ रही है। जो बच्चे पढ़ लिख के नौकरी हासिल कर ले रहे हैं वो अपने माँ बाप को घर से निकाल दे रहे हैं, उसके लिए क्या कहोगे?
ये तो बहुत ही बुरा होता है मेरे हिसाब से। और इसमें लड़कों का जहाँ तक योगदान होता है, लड़कियों का भी इसमें योगदान होता है, क्योंकि अगर लड़कियाँ बोले कि नहीं आपके परिवार को अगर हम अपने परिवार के जैसा मानेंगे तो फिर लड़कों का भी दिमाग ऐसा नहीं होगा। तो दोनों को मेरे हिसाब से अपने माता पिता को ध्यान देना चाहिए, क्योंकि उन्हीं के द्वारा ही आप आज को आज कुछ बन पाए हो, उन्हीं के द्वारा, उन्हीं के बदौलत। अगर वो नहीं होते तो आप उस मुकाम पे नहीं होते। तो अपने माता पिता का आदर सम्मान करना चाहिए और उन्हें किसी भी मोड़ पर अकेला नहीं छोड़ना चाहिए।
जब से दुनिया बनी है तब से हम लोग देख रहे हैं कि सास को शिकायत है कि मेरी बहू अच्छी नहीं है, अब बहू को शिकायत है कि मेरी सास अच्छी नहीं है, जबकि कहा जाता है कि लड़कियां ही लड़िया लड़की के दर्द को समझती है, ऐसा क्यों होता है?
जी। क्योंकि दो ऐसा होने का कारण है कि जो सास होते हैं वो भी, सास होती है वो बहू को अपनी बेटी के तौर पर अपना नहीं पाती है कभी कभी, और लड़कियां भी अपने अपने माता पिता को ज़्यादा मतलब महत्व देती हैं। देना भी चाहिए, दोनों को बराबर महत्व देना चाहिए। अगर हम माँ को ही, सास को ही माँ मान ले और सास अगर हमको बेटी मान ले तो फिर ये झमेला रहेगा ही नहीं कभी, ये समस्या ही उत्पन्न नहीं होगी। ये बस आत्मीयता भाव का बात है कि दोनों को एक दूसरों को अपने अप, अपना लेना चाहिए कभी।
पहले हम लोग देखते थे कि एक घर होता था, पूरा परिवार की तरह लोग रहते थे, शादी होने के बाद भी ज्वाइंट फैमिली होता था, लेकिन इन दिनों देखते हैं कि शादी होने के बाद फिर लोग अलग अपना फैमिली कर लेते हैं, उनका खाना अलग बनता है। ऐसा क्यों होता? वो जो ज्वाइंट फैमिली एक कल्चर है वो दिन ब दिन ख़त्म क्यों होता चला जा रहा?
क्योंकि कुछ तो मजबूरी के कारण हो रहा है कि कहीं पे लोग जॉब करते हैं दूसरे शहर में, तो उन लोगों को तो मजबूरन अपना फैमिली छोड़ के जाना पड़ता है। लेकिन आजकल जो सोच विकसित हो रही है कि जॉइंट फैमिली में रहेंगे तो खर्चा बहुत होगा, लेकिन बहुत गलत सोच है ये, क्योंकि अगर सब मिलजुल कर एक साथ रहते हैं तो सब मुसीबत, सब परेशानी से का हल निकल जाता है। लेकिन अलग अलग फैमिली कल्चर जो हो रहा है वो कहीं ना कहीं निरस्ता को, परिवार में निरस्ता को जन्म दे रहा है, जो नहीं होना चाहिए। परिवार विभाजन एक बहुत बड़ी त्रासदी के रूप में आगे भी उभरने को तैयार है, जो नहीं होना चाहिए, लेकिन मजबूरन हो जाता है कभी ना कभी।
कुछ लड़कियों को हम लोग देखते हैं घर से निकलती कि हम कॉलेज जा रहे हैं, जबकि कॉलेज के टाइम में देखते हैं उनको पार्कों में हम देखते हैं। क्या वो अपने माँ बाप को धोखा दे रही है?
धोखा तो एक सिरे से दे ही रही हैं, क्योंकि अगर कोई फेथ करता है उन पर, माता पिता उन पर ट्रस्ट कर रहे हैं, पढ़ाने के लिए भेज रहे हैं, तो उनको उनका उनका भरोसा कभी तोड़ना नहीं चाहिए। और अगर वो फेथ कर रहे, इतना पढ़ा लिखा रहे, तुमको अगर भेज रहे हैं, तो अगर प्रेम संबंध है तो इसका भी सपोर्ट करते हैं कहीं ना कहीं, लेकिन इसलिए करते हैं क्योंकि अगर सच्चा प्रेम संबंध हुआ तो वो लड़का लड़की दोनों अपना करियर के लिए बहुत ज़्यादा वरीड रहता है कि अगर हम पढ़ेंगे नहीं, कुछ बनेंगे नहीं, तब तक वो लड़की मुझको नहीं मिलेगी, फिर मुझे मुझे वो लड़का नहीं मिलेगा। तो ये एक एक हद तक वो सही भी है, और लेकिन पहला बात अपना पैर में खड़ा होना चाहिए किसी को भी, ताकि उनका आगे कोई विरोध ना कर सके। तो पहले करियर को अपना महत्व देना चाहिए।
इन दिनों हम लोग देख रहे हैं कि सुसाइड बहुत हो रहा है। जो लड़का लड़की अपने अफेयर में मायूस हो जा रहे हैं वो सुसाइड कर ले रहे हैं, उसके लिए क्या कहोगे?
जीवन में देखिए, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और मायूसी के तो इसमें जगह ही नहीं है। अगर एक दरवाज़ा बंद होता है तो हज़ार दरवाजे हमारे सामने खुल जाते हैं। तो खुद को संघर्ष, संघर्षशील बनाना चाहिए। कोई भी मुसीबत आए कभी हार नहीं माननी चाहिए, क्योंकि क्या हुआ, वो किसी से धोखा मिला है, कुछ हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, आगे भी ज़िंदगी इतनी सुहावनी है। और एक किसी एक पर्सन के लिए अपने माता पिता को ज़िंदगी भर का दुख देना मेरे हिसाब से बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि आपके माता पिता आपको पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, इस काबिल बनाते हैं कि आप इस काबिल बनाते हैं कि आप कुछ कर पाओ, लेकिन आप अगर सुसाइड कर लेते हो तो उनका पूरा सपना टूट जाता है, उनका पूरा जीवन बिखर जाता है। तो पहले अपने माता पिता को देखना चाहिए, बाद में प्रेम संबंधों को।
आप तो स्कूल भी अटेंड किए हैं, कॉलेज भी गए हैं, अभी आप यूनिवर्सिटी में हो। अब लड़की अगर कोई तलाश करे अपने जीवन साथी तो किस किस बातों पर ध्यान रखे, कैसा लड़का उसको तलाश करना चाहिए?
पहला तो वो वेल सेटल्ड हो, गवर्नमेंट जॉब हो। दूसरा वो लड़का उसे समझ समझे, उसके परिवार को समझे और उसकी केयर करे। मेरे हिसाब से यही होना चाहिए लड़का में क्वालिटी कि मैंने मेंटेनेंस उनको आना, उसको आना चाहिए कि अपना परिवार और लड़की के परिवार को भी वो देखे, दोनों तरफ से होना चाहिए और वेल सेटल्ड होना चाहिए।
आपने कहा कि गवर्नमेंट जॉब है, ये तो बहुत कम परसेंट है, तीन या चार परसेंट है, इसका माने नाइन्टी आपका बा, बाकी लड़के क्या अनमेरिड रह जाएँगे?
नहीं नहीं, अब प्राइवेट में भी बहुत सारे सेक्टर हैं जिनमें आप स्टैंड कर सकते हो। प्राइवेट भी बहुत बड़ा सेक्टर है और मैंने वेल सेटल्ड होना चाहिए कि एक लड़की को उसके हर ज़रूरतों को पूरा कर सके।
और इंसान ख़राब होना चाहिए।
नहीं नहीं, इंसान तो बहुत अच्छा होना चाहिए। मैंने बोला ना कि आ, वो मतलब केयर करे, उनको समझे, उनके परिवार को समझे। अगर जो अच्छा लड़का होगा वो ज़रूर समझेगा सब।
हम लोगों ने देखा कि लड़कियों के बारे में ये कहा जाता है कि हायर एजुकेशन आप बेटी को देके क्या करोगे, पढ़ लिख कर को तो आपको रोटी बनाना है, घर का काम करना है, तो आप मास्टर डिग्री कर रहे हो, क्या आपका ज़िंदगी में ऐसा कुछ एक्सपीरियंस हुआ, कुछ लोगों ने कुछ कहा?
हाँ, कहा है, लेकिन मेरे माता पिता ने मुझे पूरा पूरा सपोर्ट दिया कि अगर ऐसा होता है, लड़की का एक जीवन का एक आधार ही है कि उसको खाना बनाना पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ वो चूल्हा चौका तक ही सीमित रह जाती है, वो अपने करियर को साथ में लेकर के घर परिवार को भी देखते हुए आगे बढ़ती है। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि लड़कियाँ अब हर फील्ड में जा रही है, हर क्षेत्र में लड़कियों का नाम रोशन हो रहा है। तो आज आज अपनी सोच बदलनी चाहिए कि जो लड़के कर सकते हैं वो लड़कियाँ भी किसी से कम नहीं है, बल्कि उससे आगे ही कर सकती हैं।
वो देख रहे हैं कि आप मास्टर डिग्री कर रहे हो, कुछ दिन बाद आप जॉब अभी आपको मिल जाएगा, वो क्या कहते हैं?
अब लोग खुशी खुश होते हैं, जो लोग कल बोलते थे, कल आलोचना करते थे मेरी, लेकिन आज को मेरे तरक्की दे के सब बोलते हैं कि नहीं अब लड़की पढ़ रही है। पहले तो रिश्तेदार भी बोलते थे कि अब ग्रेजुएशन हो गया, ट्वेल्व हो गया, अब शादी कर दो, लेकिन अब उनको मतलब अब अगर मेरे माता पिता भी बोलते हैं ना कि अगर लड़का होगा तो बोलिएगा, तो वो लोग भी बोलते हैं नहीं अभी पढ़ रही है लड़की, बहुत अच्छा कर रही है, आप पढ़ाओ उसको। तो यही बात है।
बच्चे जो तरक्की करते हैं उनमें पेरेंट का बहुत रोल होता है।
बहुत ज़्यादा।
तुम्हारी ज़िंदगी में क्या रोल है तुम्हारे माँ बाप का?
मेरे माता पिता शुरू से लेकर अंत तक अभी तक मेरे मुझे बहुत सपोर्ट करते आ रहे हैं हर फील्ड में, ट्यूशन से लेकर के हो, कहीं पे कुछ मेरा प्रोग्राम हो, मैं मुझे डांस करने का भी बहुत शौक है, तो हर जगह प्रोग्राम में मेरे माता पिता पूरा सपोर्ट करते थे। हर फील्ड में मुझे माता पिता का सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिला है।
मम्मी के लिए क्या कहोगे?
मम्मी के लिए यही कहें कि वो तो दुनिया है मेरी, जो भी, क्योंकि घर में सबको बोल, जैसे कि अन्य लड़की लोग को भी बोला जाता है कि घर में काम नहीं करती हो, काम करो वगैरह, लेकिन मेरे माँ, मेरे माता पिता बोलते हैं कि तुम पढ़ो, हम काम करते हैं, जब तक है हम कर रहे हैं, अभी तुमको काम करने की आवश्यकता नहीं, तुम्हारा पूरा पढ़ाई अपना ध्यान अपना पूरा पढ़ाई पे ही दो, तुमको काम करने की भी आवश्यकता नहीं।
मम्मी के लिए आपने कहा वो तो दुनिया है आपके लिए, पिताजी के लिए क्या कहोगे?
जी सर। सर पिता भी मेरी दुनिया है, दोनों मतलब मेरी दुनिया इन दोनों में ही सिमट कर रह गई है और कुछ नहीं है।
यानी ये दोनों आपकी दो आंखें हैं, इनके बगैर आप दुनिया नहीं देख पाओगे।
जी सर बिल्कुल। नहीं।
आज आपकी बेटी पढ़ रही है और हायर एजुकेशन हासिल कर रही है, कैसा लग रहा है बेटी को देखकर?
बहुत अच्छा है, बहुत खुशी मिलता है देख के।
कभी सोचे थे कि बेटी को इतना दूर तक आप भेज पाओगे एजुकेशन लाइन में?
जी हम तो सोचे थे जब से पढ़ाना शुरू किए हैं, नहीं इसका पापा हम दोनों मिलकर सोचे नहीं हम तो पढ़ाएँगे अंत तक, जितना पढ़ सकेगी पढ़ाएँगे।
जब ये छोटी थी तो बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ा होगा आपको, क्या दिक्कत था उस वक्त?
बहुत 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 तकलीफ़ था, मैंने हर चीज़ का मैंने तकलीफ़ था हम लोग को, पैसा कौड़ी मैंने हर चीज़ से तकलीफ़ था, मैंने तभी हम लोग मैंने हार नहीं माने, मैंने अपना बच्चा को हम करके अपना कुछ बनाएँगे अपना।
आपने कहा ना कि आप ज़िंदगी से हार नहीं माने, लेकिन कुछ लोग हैं समाज में जो हार मान लेते हैं, उस लोगों के लिए क्या कहोगे?
वो लोग बोलेंगे कि आज बाल बच्चा मैंने अपना है तो अपना बाल बच्चा केयर करना चाहिए, आदर करना चाहिए, पढ़ाना चाहिए, लिखाना चाहिए। अच्छा मैंने अच्छा मैंने ऐसा करो कि कोई देखे उसको, हाँ कि खड़ी हो गई अपना पैर में, यही बोलना चाहिए।
अब बेटी को कामयाब होते हुए देखते तो खुशी होती है।
बहुत हम तो अभी भी उतना खुशी हो रहा है कि हम नहीं बता सकते आपको।
चलिए हमारी शुभकामनाएं आपको। क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम हुआ अरविंद ठाकुर।
अरविंद ठाकुर।
जी।
आज बेटी आपकी मास्टर डिग्री कर रही है, बेटी को आप इस मुकाम पे पहुंचाए हो, कैसा लगता है?
जी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म।
हमारा शुरू से सपना था कि मेरा बेटी पढ़े, एम ए करे, उसके बाद में हो सकता तो पी एच डी कराए, बी एड करे, जो कर पढ़ना है पढ़े वो। हाँ, हर तरह से साथ दे रहे हैं इसका हम। हमने तुम बेटा पढ़ो, जहाँ तक पढ़ोगे हम पढ़ाएंगे। हाँ, और ये शादी ब्याह, शादी ब्याह चक्कर भी सोचे नहीं है। हम्म, अभी तो पढ़ाई के चक्कर में है।
नहीं पढ़ रही तो रिश्ता भी अच्छा होगा। कभी लोगों ने कहा कि क्या करोगे बेटी को पढ़ाकर?
हाँ, बहुत लोगों ने कहा है।
अच्छा, कैसे उसे निपटे आप?
एक्चुअल देखा जाए तो मोहल्ले के भी बहुत आदमी ऐसे हैं। हाँ, मेरे घर वाले भी बड़े भाई साहब लोग पहले बोलते रहे।
हम्म,
हम्म, बाद में मेरी माँ ही बोलती रही कि लड़की है, इतना पढ़ के क्या करेगी वो।
हम्म,
हम कुछ नहीं बोलते रहे, बोले ठीक है लड़की है देखा जाएगा, लड़की मेरी है ना, हम समझेंगे कि इसको क्या करना नहीं करना है। और मोहल्ले के लोग बहुत आदमी लोग बोलते हैं तुम्हारा बेटा नहीं है, तुम्हारी बेटी है, पढ़ा रहे हो, कैसे कैसे चला चला रहे हो।
हम्म, हम्म।
हम लोग हम चला लेंगे, जैसे भी चला लेंगे हम, और जहाँ तक पढ़ेगा पढ़ाएंगे इसको हम।
अब वो लोग देखते तो क्या बोलते?
अब वही आदमी लोग अभी खुश हो रहा है कि वो माथा पर हाथ दे रहा है कि तुम इतना कम रोजगार में बेटी को इतना पढ़ा रहे हो, इतना स्टैंडर्ड रख रहे हो, कैसे रख रहे हो। हम लोग मालिक हैं, हम लोग उतना ही हमारा विश्वास है कि हम मेहनत कर ले रहे हैं, घर भी चला रहे हैं, बेटी को पढ़ा रहे हैं, हर सुख सुविधा दे रहे हैं, बहुत खुश।
आप खुश हैं? अच्छा, जो बाप अपनी बेटी को नहीं पढ़ा रही है, बेटी पढ़ना चाह रही है, उस बाप के लिए क्या कहोगे आप?
देखिए <clears throat> ऐसा है कि जो बेटी पढ़ने जा रही है, बाप का उतना हस्ती नहीं है, बाप जो है दारू पी के सो रहा है, बेकार घूम रहा है, कमाई धमाई है ही नहीं, उसे बेटी पढ़ने में है, तेज है, तो उसके लिए हम लोग भी चाहते हैं कि अगर बेटी किसी का पढ़ने में तेज है तो उसको कोई हेल्प चाहिए तो हम लोग उसको हेल्प करेंगे।
बेटी से कितना उम्मीद है आपका?
बेटी से तो मैंने हमारा बहुत ज़्यादा उम्मीद है।
मतलब आपको प्राउड है ये।
हमारा ये सब चाहिए कि बेटी मेरा पढ़ लिख के पैर पर खड़ा हो जाए, कहीं नौकरी चाकरी करे बढ़िया से, कल कोई साथ शादी ब्याह हो, होने के बाद में वो क्या है कि कल हम लोग बूढ़ा बूढ़ी हो जाए तो हम लोग उतना औकात नहीं है कि संभाल लेंगे, तो उस समय कुछ हेल्प करे बेटी लोग हमारा करे, माने करने का एक बात नहीं है।
अच्छा, कभी आपको ऐसा महसूस हुआ कि बेटा नहीं है आपके?
देखिए हमारा जब पहली बेटी हुई तो घर में मेरा ससुराल वाला भी जो है, हाँ, बोला जब हॉस्पिटल गए हम तो ससुर जी थे हमारे, बहुत मायूस होकर बोल रहे हैं बेटी हुआ। हमने इस मायूस होने की क्या बात इसमें, बेटी हुआ मेरा ना हुआ, हम समझेंगे, आप लोग चिंता क्यों कर रहे हैं। हमको बड़ी खुशी हुआ, हमारे खानदान में लड़की कम है, बहुत खुशी हुआ हमको उसमें। अच्छा, जब मेरी छोटी बेटी हुई उस समय भी हाँ माँ वाह लोग हम्म, उसमें हम संग संग ऑपरेशन करा दिए हैं, मतलब दो बेटी हमारा ठीक है ऑपरेशन करा दिए हैं, तो इसके लिए माँ बाप पूरा बिगड़े मेरे पर में, हाँ सास ससुर भी वहाँ से माथा हाथ दे रहे हैं, क्या क्या कर दिए ये। हमने दो बेटी है, इसके पीछे हम आगे बढ़ाएंगे लिखाएंगे आगे बढ़ाएंगे, तो यही मेरा बहुत है। अगर बेटा के चक्कर में रहेंगे फिर कहीं लड़की होगा तो उसको फेंक तो नहीं देंगे उसको।
नहीं, यहाँ बेटा बेटी में आपको फर्क नहीं रहा।
जी। अभी के युग में फ़र्क नहीं रहा। अभी का क्या है, बेटा बेटा आदमी बेटा बेटा करता है। हाँ देखिए बहुत ऐसा है क्या बेटा चला गया पढ़ लिख के चल गया विदेश या कहीं और चला गया। अभी के युग में हम बहुत ऐसा देख रहे हैं कि बेटा बेटा बहू जो है विदेश में है, बाप माँ अकेले यहाँ पर है, पैसा बहुत है, दौलत काफ़ी है, लेकिन पानी देने वाला कोई नहीं उसको है।
सुकून नहीं।
ऐसा भी बहुत घर देखते हैं।
आप खुश अपनी ज़िंदगी से?
बहुत खुश है।